बहुत बड़ी ताकत और शक्ति प्रार्थनाओं में है और प्रार्थनाएं जितनी हृदय की गहराइयों से बाहर निकलती है उतना ही व्यक्तिगत जीवन में उसका प्रभाव दिखाई देता है। प्रार्थना के समय व्यक्ति का मन कितना करुणा के साथ में भरा हुआ है, कितना आत्मीयता के बोध के साथ में वो चल रहा है और कितना उस सर्वोच्च सत्ता के प्रति वो नतमस्तक है, ये सारी ही स्थितियां प्रार्थनाओं में शुमार रहती है। जहां डर का स्थान दूर दूर तक भी नहीं है, तो वहीं जब भी कोई बुजुर्ग सम्मानित व्यक्ति या जीवन में जो भी उम्र से बड़ा व्यक्ति है, जब वो आशीर्वाद देता है तो वहां पर भी स्नेह की अतिरेक की स्थितियां होती है। इन सबसे दूर हटकर आशीष के मायने भी जीवन में बहुत गहरे से निकल कर आते हैं। किसी व्यक्ति की आपने पूरे तरीके से सेवा की, उसका ख्याल रखा, उसकी प्रत्येक ज़रूरत के समय आप वहाँ पर मौजूद रहे और उसके बाद आपने कोई भी कामना नहीं की कि उससे कोई प्रोत्साहन भरे शब्द मिले, प्रशंसा भरे शब्द मिले या फिर जीवन के अंदर आप बहुत अच्छे से रहें ऐसा आशीर्वाद मिले, किंतु उनके मन से भावों के साथ में एक आशीष निकली जिसने ये कहा कि जीवन में आप जो भी प्राप्त करने वाले हों आप पूर्णता के साथ में उसको हासिल करने की ओर जाएं। हमारी मन से ये भूरी भूरी आशीष है आपको। आशीष व्यक्तिगत जीवन के अंदर एक बहुत बड़ा स्तर और हासिल है। आशीर्वाद व्यक्ति मांगकर हासिल कर सकता है, किंतु आशीष जब भी मन के भीतर की सारी ही पूर्णता, सेवा भाव, कर्तव्य के बोध के साथ में निकल कर आती है तो वो मिलने वाली होती है। यहाँ एक कलीग भी आपको आशीष दे सकता है। वो किसी ज़रूरत के अंदर फंसा हुआ था और अपने कामकाज को बहुत अच्छे से पूरा नहीं कर पा रहा था। आप चार घंटे निरंतर चार महीने तक ऑफिस में उसके लिए एक्स्ट्रा रुकते हैं, वो अपने कामकाज के साथ है, आप उसके कार्य की जिम्मेदारी लेकर चल रहे हैं। अंततोगत्वा वो आपको कहता है कि मन से आशीष है कि आप बहुत आगे बढ़ें, आप लोगों का ऐसे ही ध्यान रखने वाले हों। ये भाव है जो मन के भीतर से निकल कर आते हैं और व्यक्तिगत जीवन में एक अलग संतुष्टि का आधार देने वाले होते हैं। जब भी हम कामना से मुक्त होकर, किसी भी महत्वाकांक्षा से दूर होकर ऐसी स्थितियों के साथ में जुड़ते हैं तो वहीं से आशीष का प्रवाह निकल कर आता है, जो एक निर्मल धारा की तरह है, जो मन को तृप्ति के एहसास के साथ में लेकर चलता है। जब अगला व्यक्ति किसी भी स्तर के साथ में तृप्त हुआ और फिर आपको जो शब्द और मन के भाव के साथ में स्पंदन मिला, वो ही आशीष का सबसे बड़ा गुणक है।
ये ताकतें अदृश्य हैं, किंतु व्यक्तिगत जीवन में इनका प्रभाव बहुत गहरा है। तो प्रार्थनाएं हो उसके साथ में जुटे रहिए, आशीर्वाद हो जहां से मिले उसको लेते रहिए, और आशीष हो जहां पर भी हम किसी भी व्यक्ति के साथ में जुड़ते हुए और उसी अवस्था में निर्लिप्त रहते हुए जब भी आगे बढ़ें और वहां से जो आशीष मिले उसके साथ में भी संतुष्टि अनुभव करते रहिए। परोक्ष तौर के ऊपर चलती हुई ये सारी ही स्थितियां प्रत्यक्ष तौर पर मिल रहे धन और सम्मान से बहुत अलग है, किंतु इससे जो मन के भीतर का स्वाभिमान संतुष्टि के साथ में जागृत होता है, आप देखिए जीवन में किस तरह के आधार लेकर आता है, और यही एक परिवर्तन का रूपक मात्र है। हम भी यहाँ 12 मार्च 2021 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। यहाँ चंद्रमा की स्थितियां आज इस दिवस विशेष में कुंभ राशि में ही चलने वाली होगी। तो वहीं फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष चल रहा है, शतभिषा नक्षत्र की स्थितियां रहने वाली है। सूर्यदेव कुंभ राशि में ही गतिमान रहेंगे। तो वहीं हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। व्यापारिक जीवन में यह समय विशेष आपको स्थिरता देने वाला होगा। छोटे छोटे डर से मुक्त होकर आप जीवन में आगे बढ़ेंगे और रचनात्मक क्षेत्र में आप लगातार स्वयं की स्थितियों को और मजबूत करने वाले होंगे। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में नए निवेश की ओर इस सप्ताह के अंतिम सिरे के साथ में बढ़ना आपके लिए हितगामी होगा। कमीशनिंग संबंधी कामकाज में भी ये समय विशेष आपको एक तरह से नव आधार देता चला जा रहा है। तो वहीं ऋण संबंधी जो स्थितियां लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी, वहां पर भी समाधान के संकेत स्पष्ट तौर पर आपके लिए मौजूद रहने वाले होंगे। प्रबंधन संबंधी कामकाज में और तीव्रगामी होकर आप आगे बढ़ने का कार्य कर सकते हैं। तो वहीं इस बात को भी पुनः रेखांकित करके चलिएगा कि आज आपकी वाणी में ओज है, अधिकार है, जो लोगों को कहीं न कहीं रुझाने वाला हो सकता है। तो उस आधार पर भी जुड़ने का प्रयास निरंतरता के साथ में आप करते चले जाइए। गृहस्थ जीवन को उनके कार्यक्षेत्र में लगातार आप मोटिवेट करते रहें। तो वहीं जो स्टमक को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम कई बार परेशान करती है, उसमें भी आप निरंतर तौर के ऊपर एक तरह से खानपान में सावधानी बरतने का प्रयास जरूर कीजिएगा। तो वहीं वृषभ राशि, नौकरी पेशा जीवन में यहां मानसिक संतुष्टि का आधार इस वीकेंड के साथ आपके लिए बना रहने वाला होगा। भाग्य का सहयोग बना हुआ है, इसी वजह से किसी भी कामकाज में आप किसी बड़े जोखिम की ओर जाना चाहते हैं तो वहां पर भी बढ़ सकते हैं। यात्रा संबंधी कामकाज दोपहर के बाद में आगे बढ़ाए जाते हैं तो अति उत्तम रहेगा। वहीं पर सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कार्य क्षेत्र में भी व्यवस्थित होकर आप आगे चलने का कार्य कर सकते हैं। लेखन संबंधी कामकाज में भी ये समय विशेष आपको ग्रोथ के प्रोस्पेक्ट देने वाला होगा। हायर एजुकेशन के साथ कोई भी डिसीजन अटका हुआ था उस ओर बढ़ने का कार्य जरूर करें। और वहीं ये ध्यान रखिएगा कि जो व्यापारिक जीवन के अंदर किसी व्यक्ति विशेष की वजह से लंबे समय से अटकाव सामने आ रहे थे और कोई भी क्रिस्टल क्लियर अप्रोच सामने नहीं थी, एक बार पुनः यहाँ पर विश्वास के साथ किया गया प्रयास आपको अनूठे तौर के ऊपर फायदा पहुंचा सकता है। यही भाइयों और दोस्तों के साथ संबंधों को सुधारने का प्रयास जरूर करें। स्वास्थ्य में मस्क्यूलर पेन संबंधी समस्याएं लंबे समय से जो सता रही थी, रेगुलर रूटीन को अपनाने की वजह से कहीं न कहीं आपके लिए वहां रिलीफ निकल कर आ सकती है। गृहस्थ जीवन को वहां अपने कामकाज में मोटिवेट आप करते रहिएगा, तो वहीं विदेश संबंधी कार्यक्षेत्र में कुछ बेहतर संकेत आपके सम्मुख उपस्थित रहने वाले होंगे। वहीं मिथुन राशि आपके लिए यहां भाग्य के सहयोग के साथ ही साथ में महत्वपूर्ण स्थिति अज्ञात भय के साथ में जुड़ी हुई है। वहां से आपको काफी हद तक एक रिलीफ मिलने वाली होगी। अपने कार्य क्षेत्र के अंदर लोगों को कहीं पर भी प्रोत्साहन की आवश्यकता हो, वो डीमोटिवेटेड फील कर रहे हो, अपनी पूरी ही ऊर्जा के साथ उस ओर चलने का प्रयास कीजिएगा। मिथुन राशि के जातकों को चाहिए कि जो संवाद में कौशल बना हुआ है उसका भरपूर फायदा अपने कामकाज में आप उठाने वाले रहें। किसी भी विचार के साथ आप निरंतर चल रहे हैं, एक थॉट चल रहा है जो बिजनेस की ओर हो सकता है, नौकरी पेशा जीवन में स्ट्रेस से मुक्त करने का आधार हो सकता है, वहां अपने चिंतन की प्रक्रियाओं को और अधिक स्थिर करने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहाँ आपके लिए है। इस एक मूल मंत्र को अपने साथ में आप बनाकर जरूर रखें। मैं आपसे ये भी निवेदन करना चाहूँगा कि मिथुन राशि के जातक यहाँ यदि आईटी इंडस्ट्री संबंधी कार्य क्षेत्र के अंदर प्रोफाइल चेंज की और कोई भी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं अपनी सुपीरियर अथॉरिटीज से, उसकी बातचीत आगे बढ़ाई जा सकती है। ये भी ख्याल रखिएगा कि खान पान पर नियंत्रण रहे, न तो अपच संबंधी समस्याएं सामने आकर आपको परेशान कर सकती है। ये भी एक महत्वपूर्ण बात है। तो वहीं ये भी समझकर आप चलने वाले हों कि यहाँ पर आप यदि रेंटल इनकम के सोर्स को पुनः एक नए डेवलपमेंट के साथ में लेकर चलना चाह रहे हैं, ऐसी प्रक्रियाओं में भी कहीं न कहीं आपके लिए सहूलियत के आधार सामने आने वाले रहेंगे। कोई भी नेगेटिव बेस यहाँ सामने नहीं है। मिथुन राशि के जातकों को चाहिए कि आप अपने लिए सीजनल बिजनेस संबंधी कामकाज में भी कुछ नयापन अपनाकर जरूर रखने वाले हों। डिमांड और सप्लाई का भी ख्याल रखकर आपको चलना चाहिए। तो वहीं कर्क राशि नौकरी पेशा जीवन में फ्रस्ट्रेशन की वजह से किसी भी निर्णय की ओर आप बढ़ना चाहते हैं तो आज आपको रुकना चाहिए। व्यक्ति इंस्टेंट बेस पर सोचता है कि अब तो यहाँ से प्रेशर सहन नहीं हो रहा है, रिजाइन दे देता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। ऐसी प्रक्रियाओं में आज थोड़ा सा रुकिएगा। तो वहीं धन लाभ की स्थितियां संध्या समय अंतराल के बाद से आपके लिए बढ़ोतरी के आधार को देने वाली रहेगी। कर्क राशि के जातकों के लिए यहाँ पर जो भी कामकाज किसी अन्य शहर के साथ जुड़े होते हैं, अन्य प्रवृत्तियों के साथ में जुड़े होते हैं, वहां से भी बेटरमेंट निकल कर आ सकता है। रुपए और पैसे के निवेश के पहले अत्यधिक सावधानी बरतने की आवश्यकताएं यहां आपके लिए बनी हुई है। तो वहीं इस बात पर भी आप गौर करके चलने वाले हों कि कर्क राशि के जातकों के लिए शिक्षा में डिस्ट्रैक्शंस आ सकते हैं। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे थे जहां से खुशनुमा पल सामने नहीं थे, ये समय विशेष वहां पर भी आपको एक बेहतरी के आधार को देने वाले हो सकते हैं। आत्मविश्वास में कमी रहेगी, किंतु उसी आत्मविश्वास की कमी की वजह से आत्ममंथन का आधार भी आपको मिलने वाला होगा, जो काफी हद तक परेशानियों के रूपक को आपके जीवन से दूर हटाता चला जाएगा। मेटल संबंधी कामकाज में नए निवेश की ओर जाने से पहले भी आपको अपनी गणनाओं को बहुत बेहतर तरीके से सहेज कर चलने का प्रयास करना चाहिए। वहीं यदि मैं सिंह राशि की चर्चा करूं, व्यापारिक जीवन में यह समय रुकी हुई सारी ही स्थितियों को एक तरह से पूर्णता देने वाला होगा, ये एक बात। दूसरे आधार पर आत्मविश्वास से संलग्न होकर आप अपने कामकाज में बढ़ने वाले होंगे। जो सोच में रुग्णता बनी हुई थी, एक ठहराव बना हुआ था, उससे भी जीवन अब आगे चलायमान है। शेयर मार्केट संबंधी कार्यक्षेत्र में महत्वपूर्ण निवेश की ओर जाना भी आपके लिए इस समय का सबसे बड़ा दृष्टिगोचर स्तर मात्र है। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में भी यहां पर आपको नए निवेश की ओर जरूर बढ़ना चाहिए। भूमि संबंधित कोई भी सौदा लंबे समय से अटका हुआ था, जहां पर आपके लिए पॉजिटिविटी नहीं निकल कर आ पा रही थी, यही समय विशेष वहां पर भी आपको एक तरह से बेहतरी के आधार देने वाला होगा। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि आप गृहस्थ के साथ में मिलकर किसी भी कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं, उसकी प्लानिंग को भी आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। और वहीं पर इस बात को भी पुनः मैं अंकित करूंगा कि भागदौड़ है, किंतु इसी भागदौड़ के साथ में सफलता भी है, धनागमन भी है और मान सम्मान की स्थितियों में निरंतर वृद्धि भी है। वहीं कन्या राशि, सर्वप्रथम आप इस बात पर गौर करें कि जो कामकाज आपने हाथ में लिया है उसमें थोड़ी सी बाधाएं सामने निकल कर आ सकती है, उससे मन को बिल्कुल भी उचाट मत होने दीजिए। ये एक बात। फूड प्रोसेसिंग संबंधी कामकाज के अंदर आज आपको धैर्य बनाकर रखना चाहिए। वहीं इंश्योरेंस इंडस्ट्री के साथ में आपका जुड़ाव है या किसी भी ऐसे कामकाज के साथ में आपका हस्तक्षेप है जहां कमीशनिंग संबंधी बेस एक बहुत मेजर लेवल पर रहता है, यहाँ बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए एक लेवल का बेनिफिट सामने निकल कर आने वाला हो सकता है, कोई रुकावट और बाधा नहीं है। यह ख्याल रखा जाए कि शत्रु आपकी सोच के ऊपर हावी नहीं होने वाले हों, तो वहीं पर जो भी एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज के साथ में आप जुड़े हुए हैं, बड़े निर्णय लेने से बचिएगा। नौकरी पेशा जीवन में जो तनाव बने हुए थे शुरुआती स्तर पर, यानी कि सुबह के अंतराल के अंदर थोड़े से बढ़ने वाले हो सकते हैं, उसके बाद में आपकी स्थितियां सुदृढ़ होती चले जाएंगी। ये भी एक मूल मंत्र यहाँ आपके लिए नजर आता है। तो वहीं पर यह ध्यान रखें कि किसी भी रिलेशन के साथ में है डिमांड कितनी निकल कर आ रही है और अप्रोच के अंदर पॉजिटिविटी कितनी निकल कर आ रही है, उन दोनों ही फ्रेम्स को क्लियर करके चलने की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट आपके लिए रहने वाली होगी। ये मैं आपसे निवेदन करूंगा। तो वहीं इस बात को भी समझा जाना आवश्यक है कि आप यदि यात्राओं को टालते हैं, इसके साथ ही साथ में प्लानिंग को ज़्यादा जगह देते हैं, जो आपका बेस है वहीं से रहकर कामकाज को और गति देते हैं, बेहतरी वहां से निकल कर आएगी। कर्म के साथ में आपको संलग्न रहना चाहिए, भाग्य का उस स्तर पर सहयोग यहाँ प्राप्त नहीं है। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम यहाँ क्षमताओं के साथ में जुड़े हुए कामकाज में आपके लिए वृद्धि रहने वाली होगी। रुकावट और थकावट दूर दूर तक भी नहीं है। कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में महत्वपूर्ण आधार आप हासिल करने वाले रहेंगे, ये भी एक स्थिति स्पष्ट तौर पर आपके लिए नजर आती है। तो वहीं तुला राशि के जातकों को चाहिए कि आप यदि भ्रमण संबंधी किसी भी कामकाज में हैं, यहाँ पर आपको महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां मिल सकती है। मार्केटिंग संबंधी जॉब में है, रिएक्टिव होने से बचिएगा। भले ही वीकेंड के डेज में भी काम आपको करना पड़ रहा है, शनि और रविवार की टास्क आपको शुक्रवार के इस दिवस में सामने मिल रही है, तब भी रुकना नहीं है। सर्वांगीण तौर के ऊपर भाग दौड़ के साथ में चलने का प्रयास करना ही निश्चय स्तर के ऊपर आपके लिए हितगामी प्रवृत्तियों को दर्शाने वाला रहेगा। और वहीं ये भी ध्यान रखिएगा कि तुला राशि के जातकों के लिए संतान पक्ष की ओर से सुखद खबरें सामने निकलकर आ सकती हैं। हायर एजुकेशन में भी एक सपोर्टिव फ्रेम मौजूद रहने वाला है। वहीं वृश्चिक राशि, अज्ञात भय की स्थितियों से पार पाने का पूरा पूरा प्रयास आपको करना चाहिए। तो वहीं पर ऐसा कोई भी कार्य हाथ में नहीं लें जहां जोखिम की शुमार रहने वाली स्थितियां आपके सामने है। मंगल प्रधान राशि के जातक उत्साह में वर्धन बनाकर रखें। तो वहीं ये भी ध्यान रखें आप कि नेटिव प्लेस के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी कामकाज लंबे समय से अटकाव की ओर था, वहां पुनः आपको रफ्तार एक तरह से मिलने वाली हो सकती है। और वहीं पर प्रबंधकीय कामकाज के अंदर जब तक महत्वपूर्ण लोगों की सलाह नहीं ली जाए आप आगे बढ़ने वाले नहीं हो। इस प्रवृत्ति को भी स्पष्ट करके रखें। नौकरी पेशा जीवन में कलीग्स की ओर से कोई भी तनाव मिल रहा है, इग्नोरेंस के अप्रोच को बढ़ाकर रखिएगा। ये एक से दो दिन की स्थितियां हैं जो थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब कर सकती है। मूलतया आप अपनी रफ्तार के साथ में काबिज होकर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। वहीं धनु राशि, यहां भाग्य का सहयोग बहुत बेहतर तरीके से आपके लिए मौजूद है। आध्यात्मिक चिंतन में वृद्धि है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में आप नए निवेश की ओर जा सकते हैं। ये भी याद रखिएगा कि कोई भी व्यक्ति आपसे व्यक्तिगत दुराव कामकाजी जीवन में लेकर चल रहा है, भले नौकरी पेशा जीवन हो या व्यापार, वहां पर भी मधुर मुस्कुराहट बनाकर रखें और रिश्ते वहां तलखियों की ओर नहीं जाए। इस एक मूल मंत्र को याद करने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेगी। और वहीं धनु राशि के जातकों को चाहिए कि फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच बनाकर चलें। कोई भी निर्णायक इंटरव्यू कॉल इस सप्ताह के अंतिम सिरे के साथ सामने निकल कर आया है, तब भी हम अपनी पूरी ही स्थितियों को वहां लेकर चलने वाले होंगे। पूरी ही ऊर्जा के साथ में हम उस इंटरव्यू कॉल को अटेंड करने की ओर जाएंगे, या जो भी चर्चाएं हो रही है उस चर्चा का आधार अपने मन और मस्तिष्क में स्पष्ट करके चलने की आपको आवश्यकताएं हैं। स्टेशनरी संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं या फिर एजुकेशन के फील्ड में जो व्यापारिक गतिविधियां होती है, उन दोनों ही प्रवृत्तियों में ये समय अंतराल आपके लिए विशेष प्रभुत्व संपन्न स्थितियों को सम्मुख लेकर आ रहा है। वहीं मकर राशि, आप देखिएगा कि धनागमन के जो साधन आप विकसित करना चाहते हैं वहां स्थितियां स्पष्ट तौर पर आपको सहयोग करने वाली होगी और वहीं पर पारिवारिक जनों के साथ में सहयोग के आधार निरंतर तौर पर वृद्धि के प्रतिमान की ओर चल रहे हैं। यहाँ अज्ञात भय से दूर होने की आपको पूरी पूरी आवश्यकताएं, तो यहीं पर स्पष्ट करके चलिएगा कि आप यदि सीजनल बिजनेस के साथ जुड़े हुए हैं या किसी व्यापार में अभी-अभी आपने कदम रखा है, नौकरी पेशा जीवन में थे, वहां से अब चेंजेस की ओर बढ़े हैं, तब भी निर्णय में स्थिरता बनाकर आप रखिएगा। किसी भी व्यक्ति की बातचीत में आकर किसी कामकाज को बंद कर देना, उसमें चेंजेस लेकर आ जाना, फाइनेंशियल पोजीशंस को और अच्छे से वहां पर बढ़ाना, यानी कि नया रुपया पैसा इन्फ्यूज करना, ऐसी प्रवृत्तियों से आज आपको थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयास करना चाहिए। ये मकर राशि के जातकों से मैं निवेदन करना चाहूंगा। रिसर्च संबंधी कार्यक्षेत्र में वृद्धि रहेगी, तो वहीं नौकरी पेशा जीवन में इस सप्ताह के अंतिम सिरे के साथ में आपके लिए जो स्थिरगामी आधार बन रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं आपको एक बेटर बेस देने वाले होंगे। वहीं कुंभ राशि, आत्मविश्वास से लबरेज होकर आप चलने वाले होंगे। छोटी छोटी बाधाएं कहीं पर भी आपके जीवन की हिस्सेदारी में नहीं है। गृहस्थ जीवन की ओर से पूरा पूरा सहयोग आपको मिलता चला जा रहा है। और वहीं पर यह ध्यान रखें कि किसी भी व्यक्ति विशेष को निवेश के माध्यम से अपने कामकाज में जोड़ना है, जिसकी आशा अपेक्षा आपको थी और आप उससे मिलने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे थे, यही समय विशेष आपके लिए ऐसी प्रतिध्वनि को सामने लेकर आ रहा है कि सकारात्मक तौर पर आप आगे बढ़ेंगे। यात्राएं लाभ देने वाली हो सकती है, तो वहीं पर आपके लिए लंबे समय से ऋण संबंधी जो स्थितियां परेशान कर रही थी वो भी आपको कहीं ना कहीं सहूलियत के आधार देने वाली होगी। शत्रु यहाँ हावी नहीं है, इसी वजह से अपने आत्मविश्वास के साथ आप कामकाज में बढ़ते चले जाएं। विदेश संबंधी कार्यक्षेत्र में भी यहाँ वृद्धि के पूरे पूरे अवसर आपके सम्मुख रहने वाले हैं। और ये भी ज्ञात करके चलिएगा कि किसी भी कामकाज की ओर आप संलग्न हैं तो वहाँ की टेक्निकलिटीज़ क्या-क्या हैं। जल्दबाजी के अंदर लिया गया निर्णय कई बार पछतावे के मौके नहीं देता, ये एक बात। तो वहीं पर शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में भी यहाँ आपके लिए बेहतरी के आधार सम्मुख निकल कर आने वाले हो सकते हैं। रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में चलते हुए भी बेहतरी आपके लिए बनी रहने वाली होगी। वहीं मीन राशि, इस समय की श्रेष्ठता यह है कि आप अपने कार्य क्षेत्र के अंदर प्रबंधकीय आधार को बहुत अच्छे से सम्मुख रखने वाले होंगे। यहाँ फाइनेंशियल गेन नहीं है, किंतु स्थिरता के रूपक बने रहने वाले होंगे। और साथ ही साथ में आप यदि ऋण संबंधी किसी भी स्थिति से परेशान थे, सबसे पहले उसका समाधान खोजने का प्रयास आप कीजिएगा। द्विस्वभावी राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहाँ पर स्वयं को शेयर मार्केट संबंधी कामकाज से थोड़ा सा दूर रहकर ही आगे बढ़ाने वाले रहें। एजुकेशन की लाइफ में चलते हुए रिलेशंस आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उससे भी बचने की पूरी पूरी कोशिश आप कीजिएगा। तो वहीं पर मौखिक संवाद बहुत अधिक होने पर ही आपके लिए किसी व्यक्ति को कन्विंस करने की अप्रोच सामने निकल कर आने वाली होगी। तो ये था 12 मार्च 2021 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।